अर्थ मंसा अचा व्रत कता एक समय तरा तरा के फल और फूल सुन्दर सुन्दर जड़ी वुट्टियों ते सोबाइक मान केलाश परत विराजमान शिर शंकर जी पार्वती जी से बोले यह जगत के समय आज मन बहलाने के वास्ते आप और में चोपट खेल केले शंकर जी ने का चोपट खेल में वही मानी बहुत होती है हार जीत का पता नहीं पड़ता इसलिए गो तीसरा आदमी होना चाहिए जो मंदर से हार जीत का फेसला कर सके पारवती जी ने ऐसा सुनकर पूचा कौन और इस में का यह जीत है पारवति जी ने इस तर फेकर पता कौन ऑर वोटे बटबाटकता फिर एक तरफ चल पड़ा बहुत दूर चलते जलता एक भहनक जंगल आया उसने देखा इबरत कोश की दूरी पर फेला एक बहुत बढ़ बढ़ा तला यसी बड़ और बड़े-बड़े फिपल के पेड जिसके निचे इंद्र इंद्रानी ब्रहमजी इसत्र ब्रह्मानी और देवत की इस्तरुने कह उत्र को देख कर पार्वती चरप पुठर अंगजी ने पुझा कि तुम क्या कर रही हो तप देवतोरों यदे Python के नाम क information के पूजे अंगर जी को देवतों की स्रुने व्रत का सारा तरीका बता दिया था शावन सुधी के पहले सुवार को कुवानी लड़की से दोपनी सूत कत्वा का डोरा करे और सुधोरे को गेरोंग में रंकर शंकर बगवान का पूजन कार्थी सुधी चोथ हर समवार तक करते रहे वर्द सहाव श्राट सहीर का चरुमना कर इसके चार बना हमार को एक सावरमान को देवा और सबड़े किसी को कम किसी को जाधा ना देवाई से बतावी नियम संहीं प्रत के बिरद क्लाव उच्वार शोग गए चार साल होग इदर एक देन अंगत्य पूचा कि हमारा पूत् तो बता है जिसके घंडे से मेरा पूतर मुझे मिल जावे तब मादेव जी ने बता है कि शावन सुदी के पहले सो मार के दिन कुआरी लड़की से दोपुनी सूद कत्वा कर उसका डोरा बनवा कर गेरोंग में रंग कर उसको हर सो मादेव जी की पूझा करें पूत्र को आया देकर पार्वती हसने लगी अंगत जी यह देकर पीछे हड़ गया पार्वती ने पुछे तुम पीछे के वाड़ गया तब पूत्र ने खाल तुम मेरे विना बुला है आने पर अने पर हसी हैं पीछें फट गया इस पर पार्वती जी क्या है तुम मुझे मिल गये तुम कि चाहते हो फो पूत्र ना पूत्र बोला एक तरफ चल पड़ा बहुत चल चल पड़ा उजण पुझके राजारानी से मिला राजारानी बुड़े हो गए थे एक उनके कोई पूत्र नहीं था केवल एक कन्या थी राजारानी ने सोचा हम बुड़े हो गए इसलिए अपनी कन्या कुईवा किसी अच्छे वर के साथ करके सारा राजपाट उन्हें संभाला देवे ऐसा इसलिए उसलिए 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 माला डाल दी है ऐसा विचारकर उन्हें ने अच्छाट को सजाया गया और माला लेका निवदिन किया कि यह गज रादु देवता सरूप है तो इस राज्या का मालिक बनकर राज भोगने वाला हुँ उसके लिए राज्यकों माई लेज स्ट वर उसके लिए माला डाल देना अंगजी को पहले ही महां से मार पीट कर बाहर निकाल दिया गया था विवा कर दिया सारा राज पडोने सोब दिया अपनी खर्ज के लिए चार गां रख लिए राजकुमान ने पूछा आपका नाम क्या आपकी ज़त्ती का आपके माधापिता कौन है तब उनुने का कि मेरा नम आंगा दे श्री माधेव जी तर पारवती जी तो देव लोग की तब अंगर जी ने का कि एक समय सुन्दर फूल और वनेश्पति शोबित केलाश परवत पर मादेव विराजमान थे तब पारवती जी ने मादेव से चोपट खेलने के लिए मादेव जी ने पासा फेका मुझसे पूचा कौन जीता मैंने का मादेव जीते हो पारवती जी तो मादेव मुझे श्राब देंगे इसलिए मैंने का कि मादेव जीते हो पारवती जी पारवती जी ने यह सुनके मुझे श्राब दे दिया तो कोटी हो जागा मारा भटकता फि कर रहा है कि उसत्रों को डेकर मैंने उसे पूछा करने से क्या हुता है कि वृत करने की विदीबत है ने किसी सब्सक्राइब क्ला बना कर बना कर सब को बराबर बांट दिया इस प्रकार रहे het सब्सक्राइब और उसके चार भाग उपर बताएवे विदी ढंग से बराबर एदर में जाकर पार्वती मुझे देखती हस पड़ी में पार्वती को हस्ता देख पीछे अगया पार्वती जी ने का कि तुम पिछे क्यों पीछे पारवती जी ने का कि मैंने तो मैं तो इसली थी क्योंकि मैंने में अचत कि बरत किया जिसके परवाद से मेरे पुत्र मुझे मिल गया मैंने का कि मैंने तुम तुमारे मन की इच्छा आवश्य पूर्ण हो गया उज्जे ने करें राज्य भी मिल गया अंगर जी ने अपनी विवहत राजकुमाई से पुचे तुमारे मन में क्या है सो के हो राजकुमाई ने का कि हमारे बिना गरवास की पुत्र होना चाहिए जब अंगर जी ने खाते संमय दासी को पातर में जल लाने को कहा तब दासी जल लाने के तो क्या देखती है कि दासी ने जट से आकर राने से का कि आपकी पुत्र हुआ है, राणे ने का कि क्योंजे करती हैं, दासी ने का कि विश्वाष ना तो खूछ चलकर देखलो, राने ने जाकर देखा तो सचमुच पालने में बच्चा पर का अंगुटा चूस रहा है, राने ने बहुत प्रसंद लोकर मादेल से प्रातना के लिए बगवन आपने पूत्र दिया तो इसके लिए इस तुनों में दूद की धार भी निकल जाये इतना कहते इस तुनों में दूद की धार फूट गए बच्चे को स्नान करा कर दूद पिला इस प्रकार वालक धिरी धिर बढ़ा होने लगा कोई नहीं मान सकता ता माता ना क्या कि एक दिन मादेव वां केलाश परवत चोपटख खिलने की सोची हाट जितन का फेसला करने के लिए पुत्र दूसरी बार पासा चलने पुत्र के यह वच्छन सुनकर पारवती ने अपने आवेश में आकर पुत्र को श्राब दे दिया तो कुदूर दूर भटकता फिरेगा तेरे सारे शरी पर कोड हो जाएंगे पारवती के श्राब को सुनकर पुत्र वहां से चलकर एक बड़े तालाब के पहुचा जहां पर जहां पर बड़े भारी पीपल के पेड़ नीचे इंद्राणी ब्रम्मानी मंसाा चेक वरत कर रही थी अंगत को इस वरत करने मादेव करना पुत्र नहीं आया है मादेजी ने का कि शावन सुधी चोत को जब पहला सुमवर आये तब कुमारी कन्या से सूत कत्वा कर मादेजी का पुजन करें कि सवसेर गुड सवसेर ऐतया लेकर चुमा बना रखार बराबर कर एक सादू को देवे करें ब्रमां को देब आदा ना खतकावे और आदा बांटी इसा चार वक्त करते रहें पूटर आकर खड़ा ओ गया पार्वती हसने लगी तब अंगर जी ने पुछा तुम पिछे क्यो पार्वती जी ने का कि इस रज के प्रभाव से तुम्हारा श्राप मिट गया है अब तुम मारे मन में क्या है उजनक राजह चाहता हो तो माता बोली तुम्हारी उजनक राजह मिल जाएगा तेरे पिता के बता हुए ड्ञ्षे मैंने मंसार चक व्रफ किया तो मुझे बिना दर्वास की पुत्र उत्पन हुए इस तर合 जी तेरे पिता ओर मादे को बुलाकट साज भाट धाट भाट के साथ उस कन्या से विवा कर लिया एक दिन राजा शिकार खिलने गया और शिकार नहीं मिला रास्ता बड़ा गया और एक बाग में डेरा डाल दिया राजा भूख के ऐसे वैकल हो रहा था इतने में ही एक ब्रह्मान आ गया उसने अपना पतड़ा देखकर का कि आज का ते उसदी चोट का उजरन है सो राजा को अधिक और गरिब को कम नहीं देना चाहिए सो चोट का पूजन करावे पूजन राजा ने का कि ब्रह्मान दिवसा मुझसे भूल हो गए सो चोट का पूजन करावे यह पूजन कराकर राजा नगर मे मेरे लिए तो काफी एगिंदू फोज के लिए थोड़ा को इतने में ही मादेव ने गुसे में भरकर राजा को सपने में का कि तुम अपनी राणी को घर से निकाल दो नहीं तो मैं तुमारे राजे नस्ट कर दूंगा तब राजा ने खुद मेल में जाकर डाट फकटकर नाundaslov में खोब राजा स्विक्ति फने अपने गर भने में पेशन में जा रही हो तब राजा के लिए मोई तो कि टेय देश निकाल दिया Bye तब सेट ने का कि राजा को एक दो दिन में समझा देंगे आप मेरी हवेली चले रानिंग के पोस्ते इसेड अंदा हो गया उसका कराबर ठब हो गया और हड़ियां बंध होने लगी सेट जी का दिवाला होने लगा तब सेट जी ने भी हाथ जोड कर रानि से का कि आप यह से तब राजा के गुस्षी में आकर निकालने की बात सुना है तब कुमार ने कहा कि राजा को एक दो दिन में समझा देंगे आप मेरे घर चलो राणी कुमार के साथ गर चली गए और वहां पूस्ति कुमार अंदा हो गया और कुमार हाथ उड़के राणी से कहने लगा कि आप माली को देश निकालने की बात कई महलीन है आप मेरे बाग में चलो एक-दो दिन में राजास आपको मना लینगे राणी के बाग में प्रॉस्ता है जीवन से अचह तो मनना ही अच्छा हो पर जमीन के बराबर हो गए रानी फिर आगे चलने पर एक भर जंगली शेर मिला उसने पूछा रानी ने सोचा कि मैं रानी ने सोचा कि यदि मैं से छेड़ूंगी ते मुझे जरूर अवश्य खा जा गई है सोच कर उसे हाथ फेरा तो पत्तर का हो गया रानी फिर आगे चलने पर उसके अजगर मिला उसने सोचा कि मैं से छेड़ूंगी तो यह मुझे जरूर खा जा गई हो सोच कर अजगर को छेड़ा दब रसी बन गया फिर आगे चलते चलते एक बारी पीपल का पेड़ आया जिसके नीचे कुआ था मादी जी का मंदी था उसमें बैटकर रानी हो नमश्वाय मंत्र का जाब पाट कने लगे उस दिन काती सुधी चोती और उसके उजरन के लिए म अपना हाल सारा आपको बताऊं तब सादू ने का कि तो मेरी धर्म की बेटी उसो अपना हाल को तब राणी ने सारी बाते बता दे सादू ने का कि काच कातिस वी चोत का उज़रन एसो रजा को अधिक और गरिब को कम नहीं देना चैसी एक से लड़ बनाये जाते तब इतने पर सावन शुदी आई और रानी ने सादू को याद दिलाया कि सादू ने गाउं में जाकर पुझा समगरी खटी के और रानी ने पुझा आरम की सावन के पहले समार की दिन कौनी कानिया से धाय पुनी सूत कत्वाए और मादेव जी की पुझा पिर कातिस चोत का आसान होगा तो इंसाब को जीवित कर दो होलुमिर मन्डर का जाप कर पात ओं मत्र का पाड कर जल का छीटा देना एसा कर ज्वित हो गए καιन सॉरुष्च बन गया तो उसके पास गई और उमनमसिवान्त्रा का जाप बोली हो सप्रभी चोगुना maxim वाला हो जाए है नियुकूज में बहुत के सामने बहुत इस तरह आगे का जाब करने पर भी चोगनी नदी भी चोगनी होकर बैने लगी माली का भाग हरा भरा हो गया और उसका अंदरपन जाता रहा नंगर के सेट के जाने पर उसके हड़ियां चलने लगी और उसके आंखों से दिखाई देने लगा लक्षमी जी का बंडार बगया सेट हां निकलना पाई जिस किसी चुले में दूआ निकले उसके घ्यार रुपर दंड होगा सारे गाओं के लोग बोजन करकर करके जाने लगे खबर दरबार में पहुंची कि हाथ चोट चोट का उज्रन है सो कोई पूखा पैसा मिले उसे बोजन के लिए बेस दे सारे शहर में प्रकास संकत भगों के दर्इशन अर्षन पूजन ब्रक्ति जाने पूरी होती है बगवान शंकत जो नर नशावन का अर्तिक माहिने में शद्दा भाव से पूजा करता है वह सुन्दर सुन्दर भोगों को भोगने के बाद संसार के बन्नों से मुक्ति को प्राप्त होता है अतर शंकर भगवान की निती फूजा अगरगरस्ती अपना जयम सक्फल कर जये बोले नाथ